मिलने को रात दिन तडपेगा जो बात भी नहीं करता जिहामत्रो एक ऐसा उपाय एक ऐसा तूटका जो आपके प्यार को आपके नाराज प्रेमी या प्रेमिका को पती या पत्मी को जिसके बीच भी कोई भी ऐसी परिशानी चल रही है कि आप दोनों के बीच बात बिखड र नहीं मन मुटाओ द्वेश इतना बढ़ चुका है कि दोनों एक दुश्रे को छोड़ देना चाहते हैं जहां पर भी कोई एक ऐसा है जो उस प्यार को अपने वापस पाना चाहता है कैसी भी नाराजगी हो छोटी बड़ी किसी भी हद तक बाँचुकी हो इस छोटे से उप उपाय को बदाय हुए तरीके से आप एक बार कर लें इतना शक्तिशाली उपाय है कि मात्र चार से पांच घंटे में ही अपना असर शुरू कर देता है और सामने वाले व्यक्ति को आँग के पास वापस ले आता है मित्रू बहुत सरल सा उपाय है लेकिन जितना सरल है वो तुमेही शक्तिशाली उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं उपाय शुरू करने से पहले अपने हाथ मों बैर अच्छे से एक बार धोले किसी भी समय उपाय किया जा सकता है उपाय की विदी उपाय की क्रिया को ब परिशानी आएगी और आपका उपाय गल्थ होगा और उसके परिणाउन आपको प्राप्त नहीं होंगे। क्या करना है आप। मित्रो इस उपाय में आपको धाई लॉंग लेनी है। धाई लॉंग से अर्थ है दो लॉंग बिलकुछ साबुत होंगी। अखंडित तोटी भी नाओ कहीं से साबुत लॉंग। एक लॉंग आप ऐसी लेन जिसका आगे का जो मुटा भाग होता है उसे आप तोड़ लें। पीछे के बाग को पहले ही हटा दे और ये धाई लॉंग आप लेकर बैठेंगे आप तो आपने क्या करना है थोड़ा सा पानी अपने पास रखना है। बहुत अधिक नहीं चार से पांच चम्मच के अनुमान पानी आप अपने पास रखें एक कटोरी है। कटोरी को आप एक तरता दे कहीं भी है। उसकी अभिय आपको कोई आवशिकता रही है। आपने धाई लॉंग ली उसे आपने अपने सीधे हाथ पर रखा। हाथ को बंद करें, मठी बनाने, ऊपर से अपना उल्टा हाथ रख दें। आखें बंद करें, उसे व्यक्ति को इस्वणन करें जिसकी लिए आप यह उपाय कर रही है। उसे ठीक प्रकार से सोचें, इस प्रकार सोचें कि उसकी तस्वीर आपको दिखने लग जाए। आप उसे ठीक प्रकार से सोचने विचार लिया है, तब आप निद्या करना है, एक मंत्र का उचारण करना है। मंत्र जो आप बोलेंगे, वो मंत्र आपने ग्यारा बार बोलना है। किस प्रकार से आपने मंत्र बोलना है। ओम, हींग, एंग, अमुक वश्यव अमुक के स्थान पर आपने उस ग्यक्ति का नाम ले लिए जो उसका पहना नाम है, मुख्य नाम, फस्ट नेम जो होता है, वो आपने लेता है मंत्र को मौखित बोलेंगे, मुँसे बहार आना चाहिए हलका हलका धेरे-धेरे बोलना तेज बोलने की कोई आवशप्ता दे बस मंत्र को ठीक प्रकार से उच्चारित कर रहे उपाय को एक हांत में करना है ध्यान रहे कोई भी विग्न डानने के लिए आसपास ना हो किसी व्यक्ति को इस बात की बिल्कुल जानकारी नहीं होनी चाहिए कि आप क्या कर रहे कुप्त रूप से ही आपने उपाय को कर रहे मंत्र जब आप 11 बार बोलने हैं उसके बाद आपने क्या कर रहा है हाथ की वो ठीक हो रहनी है और उस स्थान से खड़े हो जाए कि जो कटोरी आपने लिए जिसमें पानी है उसमें लोगों को डाल लोग को लिए आपको खड़ा होना अवश्चक पही है आप बैठे-बैठे भी डाल सकते हैं आपने कटोरी उठाई एक स्थान पर रखना है उससे कम नहीं होना चाहिए अधिक हो जाए कोई बाद नहीं आपने उसके बाद इस कटोरी उस स्थान से उठा लेनी है इस कटोरी को घर से बाहर लेकर जाए या घर की छप पर चले जाए अगर घर से बाहत जा रही है तो पांच कदम से अधिम दूर लिख लें और अगर जब के उपर जा रही है तो आप किसी भी तरफ इसको पानी समीद के रादे ये लड़ाओंगें आपने पानी समीद के रादी और नीचे वापस अपने घर के भीतर आ गए बाहर में ये हैं तो भी और इसके बाद आपने ये पात और ये कटोरी ठीक प्रकार से दोलेनी है अरकि आपसे दुबार अस्तेवाब ले सके ये उपाय ने तो इतना आपने कर लिया उसके बाद आप इल्टियार करें वो सान्वे मानगिक्ती जिसके लिए आपने ये उपाय किया है खुद आपसे करेगा संबर्क और अपने रिष्टे अपने संब्द्ध आपसे खुट ठीक करेगा अब दिया अग्यमत्रू फिर वो लाकातों की अगली वीडियो में एक ऐसे ही मौती शप्तिशाली पाय के साथ अपना ख्याल रखें, खुश रहें, नमस्कार